नमस्कार दोस्तों मैं महिमा शर्मा वाइफ ऑफ एस्ट्रोलॉजर निम्रोलॉजिस्ट वेदान शर्मा मैं आप सभी का तहीं दिल से शुक्रियादा करना चाहती हूं जो आपने मेरे प्रीविएस वीडियो को बहुत जादा सपोर्ट किया है उसके लिए थैंक यू वेरी जिस तरह से हमारी जो नॉर्मल कुंडली हम देखते हैं जिसमें सारे ग्र दशान अक्षत्र के बारे में पता चलता है उसी तरह से हमारी डेट ऑफ बर्थ के थू हम निम्रो कुंडली यानि की लोशु कुंडली को भी बना सकते हैं लोशु कुंडली में भी सीम नाइन प् उसमें है 4,9,2 जो 4 नमबर है वो यूरेनस या राहु का है 9 नमबर जो है वो मार्स या मंगल का होता है और जो 2 नमबर है वो मून और चंद्रमा का होता है ऐसे हम जब हमारी second row पर देखते हैं तो 2nd row में आता है 3, 5 और 7, 3 नमबर जो होता है वो Jupiter यानि की गुरू का होता है, 5 नमबर जो होता है वो Mercury या Buddha का होता है, और 7 नमबर जो होता है वो Neptune या Ketu का होता है, जब हम लास्ट रो की बात करते हैं, तो लास्ट रो में हमारे आते हैं 8, 1 और 6, 8 जो की Saturn या शनी का होता ह है, और 1 नमबर जो होता है, वो Sun या सूर्य का होता है, और 6 नमबर जो होता है, वो Venus या शुक्र का होता है, इसी तरह से हम इसमें 8 Plains बनाते हैं, जैसे कि अगर हम 1st row की बात करें, तो 1st row में 492 है, और 492 मिलकर ये तीनों नमबर का कॉंबिनेशन मिला के बनता है Mental Plain, जिससे हमारी Mental Ability के बारे में हम पता कर सकते हैं, इस कुंडली में, फिर 2nd row की अगर हम बात करते हैं, तो 3, 5, 7 मिलके बनता है Emotional Plain, जिससे हम समद सकते हैं, कि जिसकी भी कुंडली में ये तीनों नमबर होते हैं, तो उन्हें ऐसा कहा ज जो की है Practical Plain, इसी तरह से जब हम अपने लोशो ग्रीड में हम वर्टिकली देखते हैं, तो सबसे फर्स्ट लाइन आती है 4, 3 और 8 की, 4, 3 और 8 जो होते हैं, ये होता है Thought Plan, जो भी जिसकी भी कुंडली में ये जो प्लेन हैं, अगर वो नहीं हैं, या अगर वो है, या उसक आपकी जो Thought है, जो सब आपकी Creativity है, ये आपको पता चलती है, आपके 4, 3 और 8 से, अगर ये Number आपकी Date of Birth में मौझूद है, तो इससे आपकी Creativity के बारे में हम पता कर सकते हैं, सेकेंड हम कॉलम की बात करते हैं, तो उसमें आता है 9, 5 और 1, 9, 5 और 1 होता है, वो Will Plan होता है, आ सबसे Important है आपकी Life के लिए, कि अगर आपकी Numerology में, अगर आपके Number में, Date of Birth में, अगर आपकी ये 3 Number मौझूद है, तो आपका Will Power कितना Strong है, आप कितना अच्छा करने की Life में शमता रखते हैं, उसके बाद जो हमारी Last Column है, वो है 2, 7 & 6 का, जो हमें बताता है Action Plan के बारे में, कि हो सकता है, हमारे अंदर Will Power भी है, हमारे अंदर Thought है, Creativity है, बट हम उसे Action में कैसे लेकर आएंगे, ये सब हमें बताता है, हमारा Last वाला Blend, जो की है 2, 7 & 6 का, तो अभी हमने इन सब चीजों के बारे में जाना, तो लोशू ग्रीट जो है, ये बहुत ही Simple, और ये आप सभी क पता है कि इस दुनिया में हम सब frequency के बीच में रहते हैं, हमारे चारो तरफ frequency है, तो numerology क्या है, numerology भी एक frequency है, तो ऐसा तो possible हो ही नहीं सकता कि ये सारे 1 से लेके 9 तक के number जो है, वो सभी की कुंदली में प्रेजेंट हो, मेरी भी कुंदली में नहीं है, तो हम लोशू ग्री के तुरू हम अपनी daily life में use कर सकते हैं, जिससे हमारे जो weak planets है, हमें उन्हें powerful कर सकते हैं, इसके अलावा, जो कुछ numbers ऐसे होते हैं, हमारी date of birth में, जो repeat होते हैं, बार बार, तो जो बार बार repeat होते हैं, उनका भी एक पूरा reason होता है, एक technical science है, उसके पीछे भी कि ये जो number बार बार repeat हो रहे हमारी कुंडली में, इसका हमें क्या benefit है, क्या drawbacks है, ये सारी चीजे हमें इससे पता चलती है, तो अभी हमने recently, लोशु ग्रीट की रेमिटी हमने शुरुआत की है, और काफी सारे जो हैं, लोग हमसे इससे जूट चुके हैं, तो लोशु ग्रीट में इसके अलावा आपको इसमें रीडिंग्स जो स्टार्ट की है, उसमें हम आपको 42 पेजिस की PDF प्रोवाइड करते हैं, जो की हिंदी और इंग्लिश लैंग्विज में होती है, इसके अलावा इस कुंडली में आप destiny number, आपकी characteristics, आपकी lucky year, आपकी strength, आपकी weakness, आपके जो missing number ह आपके लिए lucky profession, आपके लिए unlucky profession, और जितने भी आपके लिए आपके lucky colors, lucky days, dates, ये सारी चीजे हम आपको उसमें प्रोवाइड करते हैं, वैसे इसके charges 5000 रुपीज हैं, बट अभी हमने recently इसे लांच किया है, तो हम आपको ये detail readings जो हैं, just for rupees 1000 प्रोवाइड कर रहे हैं, तो जिन भी लोगों को लोशुग्रीट के बारे वे लोशुग्रीट के तुरू अपने future को जानना हैं, या वो चाहते हैं कि अपनी life के कुछ doubts है, वो clear करना चाहते हैं कि उन्हें किस field में जाना चाहिए, किस field में नहीं जाना चाहिए, उनके numbers जो missing हैं, उनको कैसे strong करें, इसक contact कर सकते हैं, thank you